bihar vidhansabhaChunav से पहले भोजपुरी सिने स्टार ritesh pandey का राजनीति में एंट्री हो चुका है। देखिए, ritesh pandey आज पटना के BJP प्रदेश कार्यालय में पहुंचे और वहां से खुला ऐलान भी कर दिया है कि ritesh pandey किस विधानसभा सीट से जो है वह चुनाव लड़ने की तैयारी में है। देखिए, ritesh pandey भोजपुरी जगत के मशहूर गायक और अभिनेता हैं। फिलहाल आज ritesh pandey जो है वह राजधानी पटना के BJP प्रदेश कार्यालय में पहुंचे, जहां मीडिया ने चिर-, अ, ritesh pandey को जो है वह घेर लिया और सवाल किया कि रितेश जी आप कहां से चुनाव लड़ने की सोच रहे हैं, तो ritesh pandey ने साफ तौर पर बता दिया कि भभुआ विधानसभा से हम चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। देखिए, ritesh pandey ही नहीं बल्कि भोजपुरी के कई दिग्गज कलाकार जिनका BJP से ही रुझान ज़्यादा देखा जा रहा है, चाहे वह पवन सिंह हो या फिर दिनेश लाल यादव निरहुआ, रवि किशन या फिर मनोज तिवारी। देखिए, भोजपुरी के तमाम जो कलाकार हैं वह कहीं ना कहीं BJP के संपर्क में हैं और आज ritesh pandey पटना के BJP प्रदेश कार्यालय में पहुंचे, जहां से उन्होंने साफ तौर पर यह भी बताया कि किस विधानसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे। देखिए, अगले साल यानी कि 2025 में bihar vidhansabha का चुनाव है और तमाम नेता के साथ-साथ जो दल है वह भी तैयारी में जुट गई है। लेकिन बड़ी बात यह है कि भोजपुरी के जो तमाम दिग्गज कलाकार हैं वह कहीं ना कहीं BJP से ही चुनाव लड़ते हैं। इसी बीच ritesh pandey भी आज, अ, BJP प्रदेश कार्यालय पहुंचे और वहां पर उन्होंने साफ तौर पर इस बात को कह दिया है कि भभुआ विधानसभा सीट से ritesh pandey की तैयारी होगी। देखिए, आपको मालूम है कि किस तरीके से 2024 का जो लोकसभा चुनाव हुआ उसमें पवन सिंह को भी BJP ने टिकट दिया था आसनसोल से। हालांकि उसके बाद क्या कुछ हुआ कि पवन सिंह वहां से चुनाव नहीं लड़े, उसके बाद पवन सिंह निर्दलीय चुनावी मैदान में आए। लेकिन फिलहाल चुनाव से लगभग एक साल पहले ritesh pandey का भी BJP में आप कह सकते हैं कि जिस तरीके से जाकर प्रदेश कार्यालय में उन्होंने मुलाकात किया है, तो इस बात को दर्शाता है कि ritesh pandey की तैयारी जो है वह भभुआ विधानसभा से BJP के तरफ से हो सकता है। देखिए, फिलहाल BJP के तरफ से आधिकारिक कोई बयान नहीं है कि ritesh pandey को वह सीट मिल ही जाएगा, लेकिन तैयारी में ritesh pandey जो है वह अभी से ही जीत गए हैं। देखिए, भोजपुरी के दिग्गज कलाकार हैं, मशहूर अभिनेता भी हैं और ritesh pandey का आज जिस तरीके से राजनीति में एंट्री होते हुए दिखाई दे रहा है, उस पर कई तरह के अब सवाल होंगे। बहरहाल एक एक अपडेट आपको दे रहे हैं Bihar Ek Soch के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर बन रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।